आज जो हम है इलेक्ट्रोस्टाटिक्स की एप्लिकेशन के बारे में पढ़ेंगे कि जो इलेक्ट्रोस्टाटिक्स है ये कहां कहां एप्लिकेबल है ये जो फिनोमेला है इसे हम डेली लेक्ट में कहां कहां एप्लिकेशन के बारे में आज पढ़ेंगे हम एक तो ये कि इलेक्ट्रोस्टाटिक्स हमाली हेल्फ के लेहाद के है क्योंकि इलेक्ट्रोस्टाटिक्स का जो फिनोमेला है इसे हम लोग फ्लाक्ट्रोस वगारा में ज छुमनीयों के अंधर हम लोग फिनॉमना इस्तमाल करते है वो इलको चाहिए छोकिछ पर्डिक्स मालूम है किण कीए थे पूरी पर्रदीक्शन नहें होते हैं के इंक वहां और होती है। इंक का जारे होती है। तरहिद वहां प्र रिहागी को सके लगा कोड भी होती है तो आप निधे रह हिसे एकको के समठी आप हênio पूर्इ लाज़ा है। अब कर दैंगे पूरे मिल्सी है। इलेक्रोस्ट्राटिक पर मंदे नज़र रखते हुए कि हमारी इस तरह से ब्लैक कलर्स की चुमियां वारा बनी होती है जो आपने मौस्टी देखी होंगी जहां से स्मोक वगएरा बाहर की जानित निकल रहा होता है अब इसके अंदर हम दो conductive plate लगा देते हैं metal की बनी दूप आधा देए और इनके दरमयाद ुपिस की बनी होती है जिसे हम यहां पर इनके दरमयान रख देते हैं जैसे कि यह हमारी conductive plates है यह जो है यहां पर हम पॉजितिव चार्ज देने के बाद किसी भी तरीके सいやउने के बाद यहां पर अन्दूर secular हेल्ग करते हैं पर नत डेंकों उन्स उनिस तरेक्श कर्देप एक निगरार इस तरीकेसे और गत्यकम कि पेष्टेम्न उनिगर na होटेक्षर्टिंगत एक थाउन सबगधे है जी तरेकेसे यहां से निकलना शुरू करते हैं यहां पर पहुंचते हैं तो यहां पर लगी हुई नेट के ऊपर चुके पॉजिटिव चार्ज होता है यह नेट के पास जैसे ही गुजरते हैं तो नेट इने अपना पॉजिटिव चार्ज दे रहती हैं अभी नेट से पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं यह नेट से पॉजिटिव चार्ज ले लेते हैं यह नेट के पॉजिटिव चार्ज हो चुके हैं इस नेट की बदूलत त जैसे ही वह यहां से गुजरते हैं, तो अट्रक्शन के वज़ब दो vors ऐसे पोजिटिव चार्ज और यहां नेगिटिव चार्ज बमज़ नहीं होती हैं यहां पर के बाल निगल जाता है जिसके सब बर बहुत हैं वो उसके साती होता है यो सामिल नहीं होते हैं पिंध को पर लिजा हैं दो आपकी उनकी साते होते हैं और के वो बार जाती के बात ना का लिखना कि रीजाता है से इसे हमें ये एक्मोसफेर है दोता है कि हमारा हमें किसी बीकिस्ट नहीं किसम कर से ऐसल הडियर कें किसी अrekिसम कर धार कर से नियु का उप्परिकल Wave जो होता है और फेलिक्त कि इस अप्टरिक्षाटी यही बिएज पर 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 बॉड़ी के उपर अपर करते हैं यह आपको कार करते हैं जैसे कि अगर भी इंड़क्शन के जाती है तो सबसे पहले कि आपको की आपको करते हैं यहां पर रभिन की वजके पार्टिकल निकलते हैं तो यहां पर रभिंग की वज़ा से उख्ण होते हैं पार्टिकल्स कार के सर्फिस के करीब पहुंचते हैं तो यह पर बिल्कुल पेस्ट हो जाते हैं इनकी एक अच्छी कुटिंग प्लेस हो जाती है जो के बहुत एक बहुत ही चीप और बहुत ही ज्यादा अच्छा वे है यानि कि हमें कोस्टी नहीं पड़ता एक्सपेंसिव नहीं होता इस तरह से जो है इलेक्रोस्ट्राटिक इंडक्शन का फिनोमेन इस्तमाई करते हुए आपके पेंट के पार्टिकल्स आपकी कार के उस कि यहां नीकलते हैं द्रेख नहीं नुच पता है ऑा कि उत्स परें मैं तो वे शॉक्छा ब्रीग को कसके context यह उव पेंड़ पर तो यहां नेगितिफ चाह यहां पर एक्टेक्साग्राटिकव शर्ज और बात नायएशा नाती और बोडी ने मौरे की अश्चीन के ब섯 के जो पाल नेNote हे जाता है अश्चीन सब्सक्राइब के लोड़ गया गया जाता है घो नेज पाल जाता हम और प्टीव धोड़ रह पाती है इनके पर attach रह पाती है तो वो सिरफ electrostatic induction की वज़ा से ही रह पाती है तो इसे हम लग मैलोक्ट्रक्शन को अगरा में भी इस्तमाल करते हैं electrostatic induction को और इसके इलाव फाक्ट्रिस बगारा में से जो smoke निकलता है इस smoke को जो है वो dust particles बगारा से clean करने के लिए हम जो है electrostatic induction का फिनोमेना इस्तमाल करते हैं और आप जानते हैं कि electrostatic induction का फिनोमेना है वो electrostatic से ही related है तो यह electrostatic की applications के अंदर आ जाता है उप सो आपको electrostatic जो application है एग तो यह हम लोग इसना से smoke को clean करते हैं अध्रिस में और दूसरी है कि manufacturing के अंदर कारों के manufacturing को यह किसी भी की electroplating को तो उसमें हम किस तरीके से electrostatic को इस्तमाल करते हैं इसके बारे में आपको काफी हथत्त समझ आगोए तो